Hello students, welcome to study 24। तो भाई डीवी के लिए अपडेट लेकर मैं आपकी आ गई हूँ कि भाई कौन-कौन से स्टेट्स की आपकी डीवी आ चुकी है, कौन-कौन से रीजन का डीवी नोटिस आ चुका है। तो गुड न्यूज़ है भाई, एनडब्ल्यूआर से CHANDIGARH का मुझे एक बच्चे ने भेजा था नोटिस कि भाई CHANDIGARH का मैम देखिए आ गया है ये। तो उस पर हम लोग थोड़ा सा देखेंगे कि भाई क्या-क्या मांगा गया है। तो एनडब्ल्यूआर के बहुत ज़्यादा मैसेजेस भी आ रहे थे, कॉल्स भी आ रही थी, मैं एनडब्ल्यूआर की कोई अपडेट नहीं है। तो भाई एक अपडेट आपकी आ चुकी है, एक बच्चे ने मुझे ये भेजा था, तो मैं वो आप लोगों को दिखाऊंगी कि कैसे क्या उसमें बताया गया है, कब हो रहा है वहाँ पर डीवी। दूसरा जो मुंबई वाला है, मुंबई के INCOME TAX के जो बच्चे हैं उनके पास ये नोटिस गया है। मुंबई INCOME TAX का भी आ चुका है आपका, तो वो भी हम लोग पूरा डिटेल में देखने वाले हैं कि कहाँ कहाँ पर कैसे क्या गया है और किन किन बच्चों के पास गया है, कितने बच्चे बुलाए गए हैं। देखिए अगर मैं बात कर लूँ आपकी मुंबई की, सबसे पहले हम लोग मुंबई की बात करते हैं कि मुंबई में जो हो रहा है आपका कि लगभग आपने देखा होगा जो मुंबई आपकी जो लिस्ट आई थी उसमें लगभग 462 आपके शायद कैंडिडेट्स थे और आपको बुलाया कितना का गया है, जो आपकी लिस्ट आई है, ठीक है, 67 कैंडिडेट्स का नाम उसमें लिखा हुआ है, ठीक है। तो बच्चे बहुत ज़्यादा पैनिक हो रहे थे कि भाई मैम कॉल्स बहुत आई कल मुझे कि मैम मेरे तो मेरा तो नाम ही नहीं है इस लिस्ट में, ओनली 67 बच्चों का है, मुझे भी INCOME TAX मिला है, मेरा नाम क्यों नहीं है लिस्ट में, कब आएगा, होगा या नहीं होगा, या मेरा पेंडिंग तो नहीं चला गया, विदहेल्ड तो नहीं चला गया, जो भी जितने भी बच्चों की क्वेरीज थी वो हम लोग देख लेते हैं। देखिए सबसे पहले तो आपका जो नोटिस आया है उसको हम लोग एक बार देखते हैं कि मुंबई का आपका क्या नोटिस आया है INCOME TAX का, ठीक है। तो ये आपका आ गया है भाई principal chief commissioner of INCOME TAX Mumbai से, 6 तारीख को आपका ये नोटिस आया था, ठीक है। Fixing of dates of document verification, side में मैं आपको लगा दे रही हूँ नोटिस को, ठीक है। Qualified candidates recommended by the staff selection, ठीक है, उन्हें बुलाया गया है कहाँ पर, INCOME TAX department के लिए, और ये कहाँ पर जाना है आपको, मुंबई में जाना है, ठीक है। The list of candidates who have been recommended for appointment to the post of multi MTS, ठीक है, and in respect of whom dates for document verification have been fixed. मतलब इस पे ध्यान रखेंगे कि भाई जिन बच्चों की डेट जो है फिक्स हो चुकी है उनको बुलाया गया है, यानी कि ये जो आपके पूरे चार सौ बासठ लगभग बच्चे जो पूरी लिस्ट थी जिसमें इन बच्चों को मुंबई INCOME TAX मिला है, उनमें से कुछ बच्चों का डीवी डेट फिक्स हो गई है, इसीलिए केवल आपका 67 बच्चों का लिस्ट आया है, ठीक है। कितना है, उम, 67 बच्चे हैं। आपको कहाँ पर जाना है, वहीं आयकर भवन जो आपका एड्रेस वगैरह लिखा है, एम के रोड मुंबई, यहाँ पर आपको पहुंचना है सुबह 10 बजे। और डेट्स आपकी सब नीचे लिखी हैं कि भाई 67 बच्चों की कब से कब तक आपका हो रहा है। एक बार डेट्स मैं पहले बता दे रही हूँ आपका कि भाई डेट्स आपकी जो हैं वो आपकी 23 तारीख से शुरू होके, अच्छा 23 और 24 को हैं, ठीक है, हाँ बाईस, बाईस, तेईस, चौबीस डेट्स आपकी क्या है, 22 है, 23 है, 24 है, इस पर बुलाया गया है। हर बच्चे के आगे उसकी डेट लिखी हुई है और आपका टाइमिंग क्या रहने वाली है, टेन, टेन ए एम पर आपको बुलाया गया है इन डेट्स पर। जो भी बच्चे के आगे जो डेट आपकी लिखी है उस पर उसे पहुंचना है। और ये लिस्ट जो है वो 67 कैंडिडेट्स की है। ये जो पीडीएफ है मैं टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगी।
आप लोग ऐड हो जाइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। बाकी कोई क्वेरी रहती है, नंबर आपको पता है, स्क्रीन पर भी शो हो रहा है, आप लोग इस पर कॉल या मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग नोटिस पढ़ लेते हैं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपके रिक्वायर्ड हैं, कैसे क्या आपको लेकर जाना है, सारी चीज़ें, ठीक है। तो four sets of attestation form, ठीक है, चार सेट आपको लेके जाने हैं अटेस्टेशन फॉर्म में, जिसमें आपके इलेवन पेजेस हैं। चलिए देख लेते हैं भाई, साथ में यहाँ पर है, ठीक है, कितने पेजेस हैं आपके यहाँ पर, एट, नाइन, टेन और इलेवन। हाँ जी, तो ये जो इलेवन पेजेस है ना, इसमें आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट और मैं और आपका, हाँ, कैरेक्टर सर्टिफिकेट भी आपका आ चुका है। ये जो इलेवन पेजेस हैं आपके, इसमें आपका आइडेंटिटी सर्टिफिकेट है और आपका क्या क्या है इसमें, हाँ, आइडेंटिटी सर्टिफिकेट आपका आ चुका है। टेंथ वाले में आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, दो आपके कैरेक्टर सर्टिफिकेट्स में दिए गए हैं। तो यानी कि आप ये समझिए, इन्होंने क्या बताया कि four sets of attestation form, कि ये जो अटेस्टेशन फॉर्म है, सबसे पहले तो इसका हमें चार करवा लेने, चार सेट मतलब चार कॉपी आप निकलवा लेंगे, ठीक है। फिर eleven pages in each set, मतलब हर सेट में इसके इलेवन पेजेस होने चाहिए अटेस्टेशन फॉर्म के। दूसरा, all sets in original with recent photographs, इसका मतलब समझ रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि आपने एक अटेस्टेशन भर के बाकी उसकी फोटोकॉपीज करवा ली हैं। हमें चार, चार जो आपने सेट निकाले हैं, चारों को ही आपको भरना है, चार को ही क्या करना है, भरना है, फिल करना है, और फिर उसके ऊपर फोटो आपको पेस्ट करनी है। फोटो पेस्ट करनी है यानी कि वो एक आपको पेन से मतलब वही भरना है, यानी कि ये नहीं कि आप एक भरो और उसकी तीन फोटोकॉपी निकलवा लो, ऐसा नहीं करना है। चारों मतलब आपकी कॉपीज होंगी, चारों पे आपको भरना है और चारों पे ही आपको पेस्ट करना है, तो वो क्या हो जाएंगी, ओरिजिनल आपकी कॉपी हो जाएंगी, ठीक है। विद रीसेंट फोटोग्राफ्स क्या करना है, और फोटो जो ग्राफ जो है आपकी रीसेंट होनी चाहिए, ये नहीं कि आपकी एक साल पुरानी फोटो आप लगा देंगे, ठीक है। रीसेंट फोटोग्राफ आप चिपका दीजिएगा, पेस्ट कर दीजिएगा उस पर। फॉर्म अवेलेबल और जो फोटो कॉपी नॉट अलाउड, देखिए इन्होंने साफ साफ लिख दिया है कि फोटो कॉपी अलाउ नहीं होगी, आपको पूरा भरना है, ये नहीं कि भर के फोटो कॉपी करा ली बाकी तीन की। इस पॉइंट को बहुत अच्छे से समझिएगा कि फोटो कॉपी आपकी अलाउ नहीं है। अच्छे से आप लोगों को भाई ये पॉइंट अगर नहीं समझ में आया, इसको मैं स्पेशली बहुत बाद में आपको अच्छे से समझाऊंगी। अभी भी मैं आपको बता दे रही हूँ, कोई डाउट रहे तो कॉल करिएगा। बच्चे बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे मैम कैसे क्या लेके जाना है, फोर सेट्स जो आपके हैं वो फोटो कॉपी हैं या ओरिजिनल है? ओरिजिनल है भाई सभी पे, यानी कि आपका फोटो कॉपी अलाउ नहीं है, चार सेट्स लेके जाने हैं। ये तो आपका फर्स्ट पॉइंट हो गया। सेकंड बारे में marksheet and passing certificate related to educational qualification, जो टेंथ का आपका है वो लेकर जाना है, मार्कशीट और वो प्रमाण पत्र आपका जो होता है, अगर अलग से है तो अलग से, नहीं एक में है तो एक, ठीक है। प्रूफ ऑफ एज, एज का प्रूफ आप टेंथ की मार्कशीट से दे सकते हैं वो। सर्टिफिकेट ऑफ फिजिकल जो पीएच वाले हैं वो सर्टिफिकेट लेकर जाएंगे। डिस्चार्ज बुक जो आपके ईएसएम है वो लेकर जाएंगे। एससी एसटी ओबीसी से हैं तो वो आप सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर्मेट साफ साफ इन्होंने डिक्लेयर करा है मुंबई इनकम टैक्स ने कि valid caste certificate issued in the central government format.
by the competent authority in this regard. Two copies उसकी लेकर जानी है, टू कॉपीज लेकर जानी है और सेंट्रल फॉर्मेट में आपका ये वाला होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है आपका evidence in support of claim of age relaxation चाहिए, तो वही एविडेंस आपका हो जाएगा जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट हो गया। Medical fitness certificate issued by a civil surgeon या सीएमओ आपके हो गए, ठीक है, ये medical superintendent of government hospital उनके सुपरिटेंडेंट हो गए, उनसे आप करवा सकते हैं। The medical fitness certificate is to be submitted only in the prescribe format, three pages only, three pages होंगे तो दैट इज अवेलेबल। जो आपका मेडिकल सर्टिफिकेट का फॉर्मेट है वो आपका इस साइट पर है, जो इन्होंने साइट दे रखी है। This is available on income tax dot India dot G O V dot in. इस पर आपको तीन पेजेस का मेडिकल सर्टिफिकेट मिलेगा, उसको आपको अच्छे से सीएमओ से साइन करवाने होंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग इंस्ट्रक्शंस देखते हैं, वहां पर क्या है कि all the above mention document at serial number दो से जो आठ तक जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स बताए गए हैं बॉट इन ओरिजिनल, वो आपको सब ओरिजिनल में लेके जाने हैं, ओरिजिनल में, और एक सेल्फ अटेस्ट फोटोकॉपी, मतलब एक फोटोकॉपी आप कराएंगे उस पर खुद का नाम, कैसे करते हैं सेल्फ अटेस्ट, अपना नाम लिखा, अपना नाम जैसे कि मैंने, मेरा नाम क्या है सौम्या सक्सेना, ठीक है, ठीक है, इस पे मैंने फिर अपने साइन कर दिए, जो भी मेरा साइन है साइन कर दिए और डेट डाल दी, तो वो सेल्फ अटेस्ट हो जाता है, ठीक है। तो सेल्फ अटेस्ट करके एक सभी डॉक्यूमेंट्स की एक कॉपी, उस पर आपको सेल्फ अटेस्ट करना है, किसी से साइन नहीं कराना है, ठीक है। नेक्स्ट आपका if the candidate is a central state government employee है तो उसको कोई भी ना मेडिकल कराना है ना कैरेक्टर बनवाना है। जब आप उस जॉब में थे, जॉब में अगर आप हैं जिसमें हैं तो उसमें आप क्या करेंगे, उन्हीं से आप निकलवा लेंगे अपना जो भी मेडिकल वगैरह या लिखवा लेंगे जो भी है, ठीक है। नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेकर आएंगे साथ ही में, and character certificate obtain at the time of his appointment, जब आपका तब कैरेक्टर और मेडिकल था वही आप लेकर जा सकते हैं डीवी के टाइम पर, ठीक है। अच्छा, and carry all these documents to be sent into this office, so office में सेंड कर देंगे, तो मतलब आपको ये है कि नया फिर से बनाने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट है candidate details from form completely filled along with required enclosures. Form available, जो फॉर्म आपका है वो सब मतलब कहाँ अवेलेबल होगा, इनकम टैक्स की इस वाली साइट पर, अगर आपको कोई चीज़ मिसिंग हो, जैसे मेडिकल वाला शायद इसमें नहीं है, ठीक है, देख सकते हैं। दो रिसेंट फोटोग्राफ होंगी आपकी। You are instructed to bring complete address of the respective district police headquarters where you have resided for more than one in. वही आपका जो उसमें फोर्थ वाला पॉइंट था अटेस्टेशन फॉर्म में कि पाँच साल में आप अगर कहीं एक साल रुके हैं तो उसका पूरा आपको क्या लिखना पड़ेगा, यहाँ पर रिस्पेक्टिव डिस्ट्रिक्ट पुलिस हेडक्वार्टर का पूरा एड्रेस आपको वहां पर लिखना है, मतलब लेकर जाना है, ठीक है। चलिए, जहां से आपका आ, वो हुआ है, ठीक है, एक साल अगर आप वहां पर रुके हैं, ठीक है। नेक्स्ट है as mention above a copy of the attestation form, medical statement and declaration form and candidates detail form available on the website. ये सारी चीजें आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएंगी, जो नीचे आपकी साइट होगी इनकम टैक्स वाली, उस पर आपको सब मिल जाएगा।
Candidates are advised to make sure all the documents are fetched in DigiLocker account. भाई डिजी लॉकर अकाउंट में आपको अपने फेच कर देने हैं क्या, ठीक है। एक बच्चा पूछ भी रहा था क्या डिजी लॉकर अकाउंट का चल जाएगा, तो भाई यहाँ पर देखिए इन्होंने मेंशन कर दिया है कि आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उन्हें आप डिजी लॉकर अकाउंट में फेच करवा सकते हैं, ठीक है, कर दें, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है, उनको कोई भी note that no travelling allowance, ये जरूर लिखा होता है सबके में कि कोई भी आपको यात्रा भत्ता नहीं दिया जाना है, ये सब आपका लिखा हुआ है। फिर आपकी ये जो लिस्ट दे रखी है पूरे 67 कैंडिडेट्स जो 22 से आपका 23 24 ऐसे करके चल रहा है, फिर ये आपका लिस्ट हो गई है, ठीक है, ये आपका कंप्लीट हो गया है। तो ये तो रहा आपका मुंबई वाला, ठीक है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका डाउट था कि भाई आपके लगभग बच्चे, जैसा कि अभी मैंने बताया 462 हैं, 67 का ही आया ही है लिस्ट, ऐसा क्यों हो रहा है, वाई हम लोगों का होगा या नहीं होगा, तो बिल्कुल आप लोगों का होगा। देखिए कैंडिडेट्स भी तो आप देखिए चार सौ बासठ हैं, लोड कितना है ज़्यादा। डीवी को अच्छे तरीके से कराने के लिए हो सकता है उन्होंने इनमें क्या कर दिया हो, सेट्स में डिवाइड कर दिया हो कि भाई एक सेट में इतने बच्चे, फिर दूसरे दिन इतने बच्चे, तो इस तरीके से आप लोगों के पास भी मेल आएंगे। बिल्कुल निश्चिंत रहिए कि अभी 67 का हुआ है, फिर धीरे धीरे वो क्या करेंगे और, और अपने ग्रुप्स में बच्चों को लेकर आएंगे। बिल्कुल आपका डीवी होना है, एक साथ चार सौ बासठ का वो सही से अच्छे से शायद ना करवा पाए, इसलिए उन्होंने उनको क्या कर दिया है, फिक्स कर दिया। अभी 67 का फिक्स हो गया इस दिन, फिर उसके बाद कुछ बच्चों का इस दिन बुलाएंगे। तो आप लोग बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए कि भाई आपका अगर नोटिस नहीं आया तो आपका डीवी नहीं होने वाला है। ऐसा नहीं है भाई जितने भी बच्चे हैं सभी का डीवी होगा। धीरे धीरे करके फिर से आपकी सेकंड लिस्ट आएगी, थर्ड लिस्ट आएगी, जब तक आपके सारे बच्चों का डीवी नहीं हो जाता। तो ये माइंड से निकाल दीजिए कि मेरा नहीं आया है तो क्या मेरा होगा या नहीं होगा, पेंडिंग चला गया है, ठीक है। तो पेंडिंग नहीं गया है, वो वही बात हो सकती है कि वर्क ज़्यादा है, मतलब कैंडिडेट्स बहुत ज़्यादा है, सबका अच्छे से कराने के लिए उन्होंने एक मतलब अच्छे से उन्होंने क्या कर दिया है, कुछ बच्चों को डिवाइड कर दिया है, ये हो सकता है। बाकी आपकी सेकंड लिस्ट आएगी, ठीक है। ये तो आपकी सारी बात हो गई मुंबई वाले को लेकर, मुंबई इनकम टैक्स को लेकर। अब हम लोग ज़रा बात कर लेते हैं अपना ये जो चंडीगढ़ वाला एक बच्चे ने जो मेरे पास भेजा था कि मैम ये बहुत ज़्यादा सर्कुलेट हो रहा है, ये वाला एक देख लेते हैं। एक स्टूडेंट ने मेरे पास भेजा है, हाँ जी, चलिए ये ये भी मैं आपका ना साइड में लगा दूंगी, थोड़ा सा ब्लर है ये, लेकिन जितना थोड़ा बहुत आपको पता लग जाएगा। बाकी मैं क्या करूंगी, इसको ग्रुप में पोस्ट कर दूंगी, आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो क्या बताया गया है इसमें आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भाई उनकी तरफ से आया है, सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट कसौली दे रखा है, सात तारीख की डेट पड़ी है यानी कि कल की। तो सीआरआई की तरफ से आपका आया है ये कसौली से, यानी कि कसौली दे रखा है और क्या दे रखा है, चंडीगढ़, ठीक है। क्या लिखा है नीचे आप देखेंगे, फ्रॉम कहाँ से आता आया है, डायरेक्टर आया है central research institute Kasauli, pin code आपका दे रखा है, ठीक है, हिमाचल प्रदेश यहाँ से आपका आया है, हिमाचल का आपका आ चुका है, ठीक है, समझिए ये आपका आया है। और वेरिफिकेशन ऑफ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के थ्रू, मतलब उसके लिए आपका अपॉइंटमेंट आया है। Kindly refer for to SSC Chandigarh, ठीक है, Chandigarh letter नंबर, नॉमिनेशन नंबर, ये सब आपका एन डब्ल्यू आर ये सब दे रखा है। तीन तारीख को this institute has received your dossier for the post of multi take tasking, ठीक है। मतलब उन्होंने कहा है इन्होंने आपके डोजिया जो हैं, जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको क्या कर लिया है, मतलब मिल गए हैं इनको, इन्होंने अपना करवाना स्टार्ट कर दिया है। अब ये क्या कर रहे हैं, before issuing offer of appointment, जो ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट होता है उसको इश्यू करने से पहले ये क्या कराना चाह रहे हैं, you are hereby directed to attend the DV along with following original documents on और बिफोर ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर, यानी कि आपको 25 तारीख से पहले कराना है। चंडीगढ़ में आपको कहाँ कराना है, 25 से पहले पहले करा लीजिए या 25 तक करा लीजिए, ठीक है। ऑन या तो ऑन या फिर बिफोर 25 से पहले आपको यहाँ पर अपना डीवी कराना है। और ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये आपको ओरिजिनल लेके जाने हैं। यहाँ पर देखिए अटेस्टेशन फॉर्म की कोई बात नहीं हुई है, तो आप अटेस्टेशन फॉर्म बिल्कुल मत लेकर जाइएगा, ये नहीं कि आप साइड से निकाल लें और अपना फिल करके ले जाएं। जो चीज़ें नोटिस में इन्होंने बताई हैं बस वही आपको लेकर जानी है, अटेस्टेशन फॉर्म का जिक्र नहीं है, हो सकता है वो आपको बाद में दें, ठीक है। तो डीओबी लेकर जाना है, मैट्रिकुलेशन वही डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट या टेंथ वही आपका डीओबी होता है, डीओबी का सर्टिफिकेट मान लिया जाता है। इसेंशियल क्वालिफिकेशन जो भी आपकी मांगी गई हैं, एससी एसटी का कास्ट सर्टिफिकेट, आधार कार्ड, ठीक है। केवल चार चीज़ें आपको लेके जानी है, फोटो भी लेके चले जाइएगा, हो सकता है फोटो मांग ले, तो सिर्फ चार चीज़ें आपको लेकर जानी है यहाँ पर पच्चीस तारीख से पहले। फिर आप जब डीवी करा लेंगे उसके बाद हो सकता है आपको मेल कर दें कि भाई अटेस्टेशन फॉर्म या जो भी है वहाँ पर भी दे सकते हैं। तो ये इन्फॉर्मेशन थी। अभी और भी इन्फॉर्मेशन है मेरे पास, तो अभी मैंने इस वीडियो में आपको मुंबई और चंडीगढ़ का बताया है, जो आपका ये आया है कसौली वाला, ठीक है। बाकी ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर कर दी है, तो आपको आप लोग भी भाई मुंबई वाले बिल्कुल परेशान ना हो, एन डब्ल्यू आर थोड़ा रिलैक्स करें, अब आपका आना शुरू हो गया है, ठीक है। बहुत ज़्यादा एन डब्ल्यू आर की क्वेरी थी, और मुंबई वाले आप भी रिलैक्स हो जाइए, बिल्कुल आपकी लिस्ट आएगी। ये इतने ज़्यादा कैंडिडेट्स हैं, इस चक्कर में उन्होंने क्या करा है, सेट्स में हो सकता है आपका कर दिया है, बिल्कुल आपकी भी लिस्ट आनी तय है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं शाम को लाइव में नौ बजे, तब तक देखते रहिए वीडियोस। कोई क्वेरी हो मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। बाकी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा भाई, वीडियो को लाइक शेयर करिएगा और टेलीग्राम ग्रुप में ऐड हो जाइएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। Thank you.